मार्केट पूरी तेज हो रखी है, सारे स्टॉक भाग रखे हैं और इन्फोसिस में तो इतनी अच्छी खबर भी थी, पॉजिटिव खबर थी, Manitoba public insurance award legacy modernisation contract to Infosys public service, तब भी स्टॉक भागा नहीं, स्टॉक में फिर भी थोड़ी गिरावट थी, थोड़ा करेक्शन था। तो डिस्कस कर लेते हैं चार्ट पर। और इन्फोसिस भी अगेन हमने बहुत पहले खरीदा था तेरह सौ तीस चालीस के आसपास, जब इनके जो भाई को फाउंडर थे शिबूलाल, उन्होंने भाई ओपन मार्केट से शेयर खरीदे थे कई बार, पाँच छः बार, तभी हमने खरीदा था। उसके बाद एक करेक्शन आया था इसमें थोड़ा सा, जब जब इसमें एक आई थी इनसाइडर ट्रेडिंग की न्यूज़ तेरह सौ साठ सत्तर के आसपास, तब खरीदा था। उसके बाद से इसने कोई मौका नहीं दिया, बाइक बैक आया था सत्रह सौ पचास या जो भी है इसके आसपास में आया था, और उस खबर के बाद से तो ये रॉकेट हो गया। तो अभी भाई इसमें टाइम करेक्शन आ रखा है, हो सकता है यहाँ पे कुछ दिन कंसोलिडेशन हो, जैसे यहाँ पर आपने देख रहा कंसोलिडेशन हुआ तो यहाँ पर भी कंसोलिडेशन हो सकता है कुछ दिनों तक। इतना स्टॉक भागने के बाद एक कंसोलिडेशन तो होता ही है स्टॉक्स में। और तो देखो अभी नए लेवल के लिए तो नया बाइंग लेवल तो भाई अभी मैं कोई डिस्कस नहीं कर रहा हूँ इसका, क्योंकि भाई मैं गिरावट का इंतजार कर रहा हूँ। हो सकता है उस कंसोलिडेशन के बाद थोड़ी गिरावट आए, ऐसा हो सकता है कंसोलिडेशन के बाद भाग जाए, तो दोनों सिनेरियोज में हो सकते हैं। भाग जाएगा तो कोई बात नहीं, अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी, और नीचे आ जाएगा तो भाई हमें अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, तब हम इसे कंसीडर करेंगे। आ, आप लगा सकते हैं एक डिप पंद्रह सौ तीस रुपये के आसपास में, आ, जो इसका यह सपोर्ट आता है, तो यहाँ तक का वेट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आए, क्योंकि भाई जनरली इन्फोसिस ज़्यादा गिरावट दिखाता नहीं है और कम ही मौके देता है, ये भी करेक्शन कम आते हैं। लेकिन फिर भी भाई स्टॉक भागते हुए स्टॉक के पीछे हम जाते नहीं, मोमेंटम चेस करते नहीं हैं, तो आ, ये अपनी स्ट्रेटजी रहती है। बाकी ऊपर के प्राइस में ख़रीदा है तो कोई दिक्कत नहीं है, स्टॉक अच्छा है तो जैसे इन्फोसिस है, आ, मतलब जो भी अच्छे ब्लू चिप स्टॉक है उनको कहीं पे भी आप खरीद लोगे तो ख़राब नहीं है कोई भी। लेकिन बस ये है अच्छे प्राइस पे खरीदने से अच्छे रिटर्न मिलते हैं। जितना भाई नीचे खरीदेंगे, जितने अच्छे प्राइस पे खरीदेंगे, करेक्शन पे खरीदेंगे, उतने अच्छे रिटर्न मिलते हैं फ्यूचर में। और ये अपनी स्ट्रेटजी रहती है और इसी पे हम काम करते हैं। और बाकी ऐसा नहीं कि ऊपर खरीद लिया आप थोड़ा सा भी अगर लॉस दिख रहा है तो भाई लॉस बुक कर लें, ऐसा कुछ नहीं करना है। इन्फोसिस जैसे स्टॉक में आ, शानदार स्टॉक है। आर एस आई भी वीक हुई है थोड़ी और यहाँ भी सेल सिग्नल बन गया है, तो हो सकता है थोड़ी गिरावट हो या यहीं पे कंसोलिडेशन हो, तो दोनों ही सिनेरियो हो सकते हैं। और बाकी इसमें एक नेगेटिव न्यूज़ भी आई थी, वो सम्मन वगैरह दिया था सीतारमन ने, फिर भी कोई गिरावट कोई खास आई नहीं इसमें, नेगेटिव न्यूज़ का असर कोई ज़्यादा पड़ा नहीं। और मैं तो वेट कर रहा हूँ कि भाई हो सकता है कोई गिरावट आए, चाहे नेगेटिव न्यूज़ है चाहे कैसे भी, तब इसको कंसिडर किया जाए। बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं, अपना एक व्यू बना सकते हैं। सुननी सबकी, करनी अपनी। चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।